Hello friends, welcome to EduTeria. मैं प्रवीण कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में जो है महत्वपूर्ण सामान्य अध्ययन प्रश्न श्रृंखला का छठा वीडियो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस श्रृंखला को। इससे पहले आप सभी को पता है कि पांच वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं, जो हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक में इसका लिंक दिया गया है, उसे आप जरूर देख लें। चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है, तुगलकनामा की रचना किसने की? ऑप्शन है अबुल फजल, जियाउद्दीन बर्नी, अब्बास खान शेरवानी, अमीर खुसरो। इसका सही उत्तर है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो एक बहुत ही प्रसिद्ध लेखक थे जो सल्तनत काल के दौरान एक प्रमुख इतिहासकार के रूप में जाने जाते हैं। इन्होंने तुगलकनामा की रचना कर इसमें तुगलक वंश से संबंधित घटनाओं को वर्णित किया है। अमीर खुसरो वैसे लेखक थे जो आठ सुल्तानों के दरबार में रहे थे। इसके अलावा वो प्रथम मुस्लिम कवि थे जिन्होंने अपनी लेखनी के दौरान हिंदी शब्दों का खुलकर प्रयोग करना शुरू किया। यही कारण है कि अमीर खुसरो को हिंद का तोता भी कहा जाता है। आते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दिल्ली सल्तनत के किस शासक को गुलाम का गुलाम कहा जाता है? ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है इसका इल्तुतमिश। इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम इसलिए कहा जाता है कि यह कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था। इसके अलावा कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो मोहम्मद गोरी का गुलाम था। तो गोरी का गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक और जबकि ऐबक का गुलाम इल्तुतमिश। इस प्रकार से सही उत्तर जो है वो इल्तुतमिश है। इल्तुतमिश के बारे में अगर जाने तो इल्तुतमिश को गुलाम का गुलाम कहा जाता था। इसे दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। इसका शासनकाल 1211 ईस्वी से लेकर के 1236 ईस्वी तक था। इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था चलाई थी। इसके अलावा उसने लाहौर से दिल्ली राजधानी स्थापित की थी, यानी सल्तनत काल में पहली बार दिल्ली को राजधानी बनाने का कार्य इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। तीसरा प्रश्न है, दारुल उ सफा की स्थापना किसने की थी? तो मध्यकालीन इतिहास में ये काफ़ी प्रचलित शब्द था। ऑप्शन है फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी। इसका सही उत्तर है फिरोज शाह तुगलक। आइए जानते हैं ये दारुल उल सफा आखिर था क्या। तो दारुल उल सफा की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की। यह एक राजकीय अस्पताल था जिसमें गरीब और बेबस लोगों के इलाज की मुफ्त व्यवस्था की गई थी। इसके अलावा फिरोज शाह तुगलक ने दासों के दासों के लिए भी दीवाने बंदगान बनाया था। उसके समय में दासों की संख्या एक लाख अस्सी हज़ार थी, जो सबसे ज़्यादा थी। ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसके अलावा फिरोज शाह तुगलक को कल्याणकारी शासक के रूप में जाना जाता है और मध्यकालीन इतिहास यानी सल्तनत काल का प्रथम कल्याणकारी शासक फिरोज शाह को ही माना जाता है। फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों के ऊपर भी जजिया कर लगाया था, जो कई बार प्रश्न में पूछा गया है। चौथा प्रश्न है, फारसी यात्री अब्दुल रजाक ने किसके शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? ऑप्शन है देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय, कृष्ण देवराय, वेंकट द्वितीय। इसका सही उत्तर है देवराय द्वितीय।
विजयनगर के क्षेत्र के प्रमुख शासकों में शामिल देवराय द्वितीय के समय जो है फारिस से यात्री अब्दुल रजाक जो है वो भारत आया था। अब्दुल रजाक ने यहाँ पर जो है मुख्य रूप से विजयनगर के संबंध में जो है जानकारी प्राप्त कर विजयनगर का वर्णन जो है वो सदाइन व मजमा उल बहरीन नामक अपनी यात्रा वित्रान में जो है वर्णन किया है। फिर से याद रखेंगे, सदाइन व मजमा उल बहरीन नामक पुस्तक में उन्होंने इसका जिक्र किया है। इसके अलावा पुर्तगाली यात्री डुआर्ट बारबोसा जो है वो कृष्णदेव राय के समय भारत आया था, जो कि कई बार प्रश्न में पूछा गया है। पांचवा प्रश्न है, शिवाजी ने किस वर्ष छत्रपति की उपाधि धारण की थी? तो शिवाजी को छत्रपति के नाम से भी जाना जाता था। ऑप्शंस है सोलह सौ पैंसठ, सोलह सौ छियासठ, सोलह सौ चौहत्तर, सोलह सौ पचहत्तर। इसका सही उत्तर है सोलह सौ चौहत्तर। शिवाजी द्वारा सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में अपना राज्याभिषेक कराया गया था और इस राज्याभिषेक के क्रम में उन्होंने जो है ये छत्रपति की उपाधि धारण की थी। यह राज्याभिषेक का कार्य जो है वो पंडित गंगाधर द्वारा कराया गया था, जो काशी के काफ़ी प्रसिद्ध पंडित थे। इसके अलावा शिवाजी से संबंधित दो डेट और पूछे जाते हैं, सोलह सौ सत्ताईस जो उनका जन्म वर्ष था और सोलह सौ अस्सी जब उनकी मृत्यु हुई थी। इसके अलावा सोलह सौ पैंसठ भी कई बार प्रश्न के रूप में पूछ लिया जाता है। आते हैं छठे प्रश्न की ओर। किस पुर्तगाली गवर्नर ने कोचीन की जगह गोवा को पुर्तगालियों की राजधानी बनाया? ऑप्शन है Francisco de Almeida, Alfonso de Albuquerque, Nuno da Cunha, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, पुर्तगाली गवर्नर नीना डी कुन्हा द्वारा 1530 में कोचीन की जगह गोवा को जो है पुर्तगाली जो है राजधानी के रूप में विकसित किया गया। उसी ने हुगली में पुर्तगाली बस्तियां भी बसाई थी। हालांकि गोवा को पुर्तगालियों के कब्जा में लाने का जो श्रेय जाता है वो अल्बुकर्क को जाता है, अल्फांसो डी अल्बुकर्क, जिसने 1610 ईस्वी में गोवा को जीता था। हालांकि बाद में, सॉरी माफ़ कीजिएगा, 1510 ईस्वी में जीता था, जिसे बाद में जो है 1530 ईस्वी में जो है नीनो डी कुन्हा द्वारा जो है राजधानी के रूप में विकसित किया गया था। आते हैं सातवें प्रश्न की ओर। अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच पेरिस की संधि कब हुई थी? तो अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच जो पेरिस की संधि हुई थी ये हुई थी, ऑप्शन है सत्रह सौ छप्पन, सत्रह सौ साठ, सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ तिरसठ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सत्रह सौ तिरसठ। पेरिस की संधि अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई थी। इस संधि के द्वारा तृतीय कर्नाटक युद्ध का अंत हुआ था। इस संधि की शर्तों के अनुसार अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों की भारत में जीती गई सारी फैक्ट्रियां लौटा दी, पर अब फ्रांसीसी अपने फैक्ट्रियों की किलेबंदी नहीं कर सकते थे। यानी संधि के तहत फ्रांसीसियों को उनका अधिकार तो दिया गया, लेकिन कुछ शर्तें थोप दी गई। इस प्रकार से एक तरह से फ्रांसीसियों का धीरे-धीरे भारत में पतन जो है इसी के बाद से शुरू हो गया था।
आठवां प्रश्न है, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, केशव चंद्र सेन, देवेंद्र नाथ टैगोर, द्वारकानाथ टैगोर। इसका सही उत्तर है देवेंद्र नाथ टैगोर। क्या है ये जानते हैं सबसे पहले। तत्वबोधिनी सभा जो थी, इसका मुख्य उद्देश्य धार्मिक विषयों पर चिंतन करना था। इसकी स्थापना जो है अठारह ईस्वी में देवेंद्रनाथ टैगोर यानी देवेंद्रनाथ ठाकुर के द्वारा की गई थी। देवेंद्रनाथ ठाकुर के नेतृत्व वाले ब्रह्म समाज का 1966 में नया नाम आदि धर्म या आदि ब्रह्म समाज पड़ गया था। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के मध्य पूना समझौता कब हुआ था? तो आपको पता है कि महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच हुआ पूना पैक्ट काफ़ी चर्चित रहा था। ऑप्शन है अगस्त 1932, सितंबर 1932, अक्टूबर 1932, नवंबर 1932। इसका सही उत्तर है सितंबर 1932। 24 सितंबर 1932 को महात्मा गांधी और दलित नेता बी आर अंबेडकर के मध्य पूना समझौता हुआ था। पूना समझौते के अनुसार दलितों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था समाप्त कर दी गई थी। हालाँकि जो आरक्षित सीटों की संख्या थी उसमें प्रांतीय विधानमंडलों में सीटों की संख्या जो है वो 71 निर्धारित थी, उसे बढ़ा करके एक सौ सैंतालीस कर दिया गया था। तो कई बार ये एग्जाम में पूछा जाता है कि इस पैक्ट के द्वारा आरक्षित सीटों की संख्या घटाई गई थी कि बढ़ाई गई थी, तो बढ़ाई गई थी और इकहत्तर से बढ़ा करके एक सौ सैंतालीस कर दी गई थी। आते हैं दसवें प्रश्न की ओर। किस बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हुआ था? ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो आपको पता है कि चार बौद्ध संगतियां हुई थी, जिसमें सबसे प्रचलित चौथी बौद्ध संगति है, क्योंकि इसी के दौरान जो है बौद्ध धर्म दो प्रमुख वर्गों में विभाजित हो गया था, जिसे हम लोग हीनयान एवं महायान के नाम से जानते हैं। आपको पता है कि चौथी बौद्ध संगति का आयोजन कुंडलवन कश्मीर में हुआ था और इस दौरान बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हो गया, हीनयान एवं महायान। हीनयान वैसे लोग थे जिन्होंने धर्म में किसी भी प्रकार के बदलाव को जरूरी नहीं समझा। महायान ने उसमें बदलाव की आवश्यकता महसूस की और उसमें कुछ बदलाव किए। इस संगति की अध्यक्षता वसुमित्र द्वारा की गई थी। ग्यारहवां प्रश्न है, जैन धर्म के तीसरे तीर्थंकर का प्रतीक चिन्ह क्या था? ऑप्शन है सांड, हाथी, हिरन, घोड़ा। आपको पता है कि जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर हुए थे, जिसमें से पहले, दूसरे, तीसरे और तेईसवें और चौबीसवें सबसे ज़्यादा प्रचलित और पूछे जाने वाले प्रश्नों में से है। आइए सही उत्तर देखते हैं। तो पहले जो तीर्थंकर थे उनका जो चिन्ह था वो बैल, दूसरे जो अजीतनाथ थे उनका हाथी, तीसरा संभवनाथ थे जिनका घोड़ा, यानी तीसरे तीर्थंकर के बारे में पूछा गया है, और जो चौबीसवें थे वो काफ़ी प्रचलित थे जिनका सिंह जो है वो था। अब जैन धर्म के संस्थापक ऋषभ देव को माना जाता है और जो जैन धर्म के सबसे प्रचलित हुए वो थे महावीर, जो कि चौबीसवें तीर्थंकर थे।
आते हैं बारहवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा वेद कन्याओं की जन्म की निंदा करता है? ऑप्शन है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, अथर्ववेद। अथर्ववेद में कन्याओं की जन्म की निंदा की गई है। इसके अलावा अथर्ववेद ऐसा वेद है जिसमें रोग निवारण, तंत्र मंत्र, जादू टोना, विवाह, वशीकरण आदि जैसे बिंदुओं पर चर्चा की गई है। इस प्रकार वेदों में और इसके अलावा अथर्ववेद में जो है सभा एवं समिति को प्रजापत्र की दो पुत्तियाँ कह करके भी संबोधित किया गया है। तो अथर्ववेद सबसे बाद का वेद है और इसमें मूल रूप से देवताओं की स्तुति नहीं बल्कि सामाजिक क्षेत्र के रोग निवारण, तंत्र मंत्र, जादू टोना आदि का वर्णन किया गया है। तेरहवां प्रश्न है, सर्वप्रथम भारत पर होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी किससे प्राप्त होता है? भीतरी स्तंभ लेख, हाथी गुफा लेख, मंदसौर अभिलेख, ऐहोल अभिलेख। तो इसका जो सही उत्तर है वो है भीतरी स्तंभ लेख। क्या है ये, आइए जानते हैं। भारत में होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी सर्वप्रथम भीतरी स्तंभ लेख उत्तर प्रदेश से प्राप्त होती है। इस स्तंभ लेख का संबंध जो है वो स्कंद गुप्त गुप्त शासक से है। आपको पता होगा कि गुप्त के समय में जो है हूण, जो कि मध्य एशिया की एक लड़ाकू जनजाति थी, उसके द्वारा आक्रमण किया जा रहा था। इस आक्रमण को जो है स्कंद गुप्त के द्वारा रोका गया था। चौदहवें प्रश्न की ओर आते हैं। वैदिक काल में जीवन पर जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिला को क्या कहा जाता था? तो वैदिक काल में जो अविवाहित रह जाती थी महिलाएँ पूरे जीवन काल में, उन्हें क्या कहा जाता था? कुट्टनी, शाश्वत, अमाजू, विस्पति। इसका सही उत्तर है अमाजू। आइए जानते हैं वैदिक काल के संबंध में कुछ अन्य रोचक तथ्य। वैदिक काल जो है वो भारतीय इतिहास की दूसरी प्रमुख सभ्यता है, क्योंकि पहली जो प्रमुख सभ्यता के रूप में सिंधु घाटी सभ्यता को जाना जाता है। वैदिक काल मुख्य रूप से 1500 बीसी से प्रारंभ होकर के 600 बीसी तक चला, जिसे दो वर्गों में इसके काल को विभाजित किया गया, ऋग्वैदिक काल एवं उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल जो है वो 1500 से लेकर के 1000 बीसी तक चला, जबकि उत्तर वैदिक काल 1000 बीसी से लेकर के 600 बीसी के बीच रहा। इस दौरान कई दोनों की दोनों जो ये जो सभ्यताएँ थी, यह पूरी तरह से ग्रामीण सभ्यता थी, जहाँ सिंधु घाटी सभ्यता जो थी वो एक नगरीय सभ्यता थी। आते हैं पंद्रहवें प्रश्न की ओर। किस ग्रह का विशिष्ट गुण उसके चुंबकीय क्षेत्र का होना माना जाता है? ऑप्शन है मंगल, बुध, शुक्र, शनि। इसका सही उत्तर है बुध ग्रह। बुध ग्रह एक चुंबकीय क्षेत्र वाला विशेष ग्रह है, जिसके कारण ये काफ़ी जाना जाता है। इसके अलावा बुध ग्रह जो है सभी आठों ग्रहों में सबसे छोटा ग्रह है, इसका कोई उपग्रह नहीं है और यह सूर्य के सबसे नज़दीक का भी ग्रह है। इसका सबसे विशिष्ट गुण इसका चुंबकीय क्षेत्र होना माना जाता है।
आते हैं अगले प्रश्न की ओर। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किस ज्वालामुखी को कहा जाता है? ऑप्शन है कोलिमा ज्वालामुखी, एटना ज्वालामुखी, फ्यूजियामा ज्वालामुखी, स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी। इसका सही उत्तर है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी के संबंध में आपको पता होना चाहिए कि यह इटली में स्थित है और यह भूमध्य सागरीय क्षेत्र के बीच में स्थित है। इस स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को मुख्य रूप से यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है जिससे निरंतर जो है वाष्प निकलता रहता है। इसके अलावा यहाँ से आग की रोशनी भी बाहर आती रहती है। रात में आसपास के क्षेत्र में ये उजाला फैलाता है, जिसके कारण भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ इसे कहा जाता है। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा देश स्थलरुद्ध देश नहीं है? ऑप्शन है लाओस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, थाईलैंड। तो आप आसानी से इसमें उत्तर का चयन कर सकते हैं। थाईलैंड के बारे में जानते होंगे कि इसके बीचेस जो है वो काफ़ी प्रसिद्ध है और जो समुद्री क्षेत्र से सटा हुआ देश होगा वो कभी भी स्थलरुद्ध देश नहीं हो सकता है। स्थलरुद्ध देश तात्पर्य है वैसा देश जिसके चारों तरफ के जो देश हों वो केवल स्थलीय देश हो, कोई भी जलीय देश अगर इसके किनारे पर नहीं है तो वैसा देश स्थलरुद्ध देश कहलाता है। जैसे भारत जो है यह स्थलरुद्ध देश नहीं है क्योंकि इसके किनारे पर समुद्र है, जबकि अगर नेपाल को देखेंगे तो इसके चारों तरफ देश ही है, ये कहीं भी समुद्र से सटा हुआ नहीं है, इसलिए यह एक स्थलरुद्ध देश कहलाएगा। अठारहवां प्रश्न है, आसवान बाँध किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है अमेजन, नील, कांगो, लिम्पोपो। इसका सही उत्तर जो है वो है नील नदी। नील नदी पर बना हुआ आसवान बाँध काफ़ी चर्चित है। यह जो है नील नदी के मध्य जो है निर्माण किया गया है इसका और यह मिस्र में है। इसके अलावा बता दूँ कि नील नदी का उद्गम जो है वो विक्टोरिया झील से होता है और यह नदी जो है विश्व की सबसे लंबी नदी है। हालाँकि चौड़ी नदी में अमेजन नदी जो है वो विश्व की सबसे बड़ी या चौड़ी नदी मानी जाती है। नील नदी की लंबाई की बात करें तो लगभग 6650 किलोमीटर इसकी लंबाई है। आते हैं उन्नीसवें प्रश्न की ओर। बाबा बूदन की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो बाबा बूदन की पहाड़ी ऑप्शन है तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, मिजोरम। इसका सही उत्तर है कर्नाटक। बाबा बूदन की पहाड़ी तथा ब्रह्मगिरी की पहाड़ी दोनों कर्नाटक राज्य में स्थित है। यह दोनों धारवाड़ पठार की क्षेत्रों में निर्मित है। तो आपको ये मैप आप देख सकते हैं, इस मैप का ये जो हिस्सा है ये कर्नाटक राज्य का हिस्सा है और इसी के अंतर्गत जो है ये पहाड़ी स्थित है। बीसवां प्रश्न है, कौन सी नदी कृष्णा की सहायक नदी नहीं है? आइए ऑप्शन देखते हैं, मूसी, कोयना, दूधगंगा, जलांगी। इसका सही उत्तर जो है वो है ऑप्शन डी जो है, यानी चौथा नंबर का जो ये आ, नदी है ये कृष्णा की सहायक नदी में शामिल नहीं है, इसलिए एक दो तीन इसका सही उत्तर है। आइए देखते हैं यहाँ पर कृष्णा नदी के संबंध में मैंने पिछले वीडियोज़ में ही बताया है। ये कृष्णा नदी इस तरह से बह करके जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है, जो ब्रह्मगिरी से निकलती है। इस नदी की प्रमुख सहायक नदियों में मूसा, कोयना, दूधगंगा, पंचगंगा, घाटप्रभा आदि शामिल है। इसके अलावा जो है आप कृष्णा नदी के संबंध में मैंने पिछले वीडियोज़ में भी कई बिंदु बताए हैं जिसे आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। इक्कीसवां प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून के कारण होती है? ऑप्शन है दक्षिण पश्चिम मानसून, पूर्वी मानसून, उत्तर पश्चिम मानसून, परवर्ती मानसून। तो भारत में मानसून का जो मुख्य रूप से प्रवेश जो है वो इस तरीके से होता है और इसी तरीके से ये आगे बढ़ता है। इसी कारण से इसे दक्षिण पश्चिम मानसून कहा जाता है। यह जून से प्रारंभ होकर के ये अगस्त सितंबर तक जो है चलता है। तो ऐसे में भारत में वर्षा का जो सबसे प्रमुख कारण है वो दक्षिण पश्चिम मानसून को माना जाता है। भारत में सर्वाधिक वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से होता है। इसका विस्तार मुख्य रूप से जून से सितंबर तक रहता है और भारत में लगभग 74 परसेंट वर्षा का कारण दक्षिण पश्चिम मानसून है। यहाँ से आप देख रहे हैं कि डेट स्टार्ट होता है एक जून से मुख्य रूप से माना जाता है कि भारत में मानसून का प्रवेश होता है। इस प्रकार से ये मानसून बढ़ते हुए भारत में प्रवेश करता है और भारतीय क्षेत्रों में वर्षा कराता है। यह जून से स्टार्ट होकर के जुलाई तक जो है जाता है और फिर लौटने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। बाईसवां प्रश्न है, पड़ोसी देश बांग्लादेश के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा साझा करते हैं? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी छः। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पाँच। पाँच राज्य जो हैं, यानी अब यहाँ पे मैप आप देखेंगे तो ये है बांग्लादेश का मैप और बांग्लादेश के चारों तरफ ये पीले कलर से भारतीय राज्य हैं। यहाँ पे मिजोरम, ये आपका त्रिपुरा, ये मेघालय, ये असम, यहाँ पे असम की बॉर्डर सट रही है। इसके अलावा ये पूरा का पूरा पश्चिम बंगाल सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है। बांग्लादेश हमारा वह पड़ोसी देश है जिसके साथ हमारा सबसे लंबी सीमा रेखा जुड़ी है। चार हज़ार छियानवे किलोमीटर लंबी सीमा रेखा हमारी बांग्लादेश के साथ सटी हुई है। बांग्लादेश के साथ सीमा जो हमारे सटे हुए राज्यों की है वो आसानी से याद कर सकते हैं, असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल। भारत तथा चीन के मध्य मैकमोहन रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया था? ऑप्शन है 1896, 1914, 1962। इसका सही उत्तर है 1914। 1914 में मैक, सर मैकमोहन के नेतृत्व में भारत और चीन की सीमा रेखा का निर्धारण किया गया था और इसी सीमा रेखा को मैकमोहन सीमा रेखा के नाम से जाना जाता है। यह मुख्य रूप से भारत के पूर्वोत्तर भाग, यहाँ पे दिख रहा है आपको कि अरुणाचल क्षेत्र का जो हिस्सा है उसी क्षेत्र में जो है चीन और भारत के बीच का जो बॉर्डर है उसे हम लोग मैकमोहन रेखा के रूप में जानते हैं। कई बार ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि मैकमोहन रेखा जो है वो किन दो देशों के बीच स्थित है।
आते हैं चौबीसवें प्रश्न की ओर। राष्ट्रीय आय समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? ऑप्शन है M Visvesvaraya, P C Mahalanobis, Dadabhai Naoroji, Vikas Shekhawat. इसका सही उत्तर है पीसी महालनोबिस। राष्ट्रीय आय समिति का गठन 1949 में किया गया था। तो सबसे पहले तो ये ध्यान रखेंगे, इनके द्वारा ये गठित जो एक ग्रुप था, इसका मुख्य कार्य था राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाना। पीसी महालनोबिस उस समय के सबसे प्रसिद्ध जो है सांख्यिकीविद थे, जिसके कारण इन्हें अध्यक्षता सौंपी गई थी। हालाँकि भारत में सबसे पहला प्रयास जो है वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। पच्चीसवां प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस विषय को सम्मिलित नहीं किया जाता है? ऑप्शन ए जनसंख्या, ऑप्शन बी शिक्षा, ऑप्शन सी प्रति व्यक्ति आय, ऑप्शन डी जीवन प्रत्याशा। तो आपको पता होना चाहिए कि मानव विकास सूचकांक को ज्ञात करने में केवल शिक्षा, प्रति व्यक्ति आय और जीवन प्रत्याशा को शामिल किया जाता है, यानी जनसंख्या वह कारक है जिसे इसमें शामिल नहीं किया जाता है। मानव विकास सूचकांक जो है वो यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है, जिसकी में जीवन प्रत्याशा, शिक्षा, प्रति व्यक्ति आय आदि को सम्मिलित किया जाता है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में मुख्य रूप से लॉन्ग एंड हेल्दी लाइफ, यानी यह एक प्रकार से हेल्दी लाइफ को दिखाता है। इसके अलावा डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और एजुकेशन की क्या क्वालिटी है, इन्हीं आधारों पर तय किया जाता है किसी देश का मानव विकास सूचकांक। छब्बीसवां प्रश्न है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। इसका सही उत्तर है प्रथम पंचवर्षीय योजना। 1952 में सामुदायिक विकास कार्यक्रम को लाया गया था। यह प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत था, क्योंकि प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के उन्नीस सौ छप्पन तक था। प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जो है सामुदायिक विकास कार्यक्रम के तहत मुख्य रूप से समुदायों के विकास को प्राथमिकता दी गई थी, जिसमें सामुदायिक क्षेत्र के सभी वर्गों का विकास करना था। हालाँकि यह पूरी तरह सफल नहीं हो सका, जिसके बाद कार्यक्रम में विविधता लाई गई और पंचवर्षीय योजनाओं में कुछ अन्य कार्यक्रमों को जोड़ा गया। सत्ताईसवां प्रश्न है, आर्थिक दृष्टिकोण से विनिर्माण तथा बिजली निर्माण किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र, चौथा ए बी दोनों। इसका सही उत्तर है विनिर्माण एवं बिजली द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। इस मैप को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आसानी से आप समझ पाएंगे कि प्राइमरी सेक्टर में मुख्य रूप से कृषि कार्य, द्वितीय क्षेत्र में उद्योग से संबंधित कार्य और तृतीय क्षेत्र में मुख्य रूप से सेवा से संबंधित कार्य शामिल होते हैं। इस प्रकार से आप इसे पढ़ लें और बहुत ही आसान है इसे याद रखना।
अट्ठाईसवां प्रश्न है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? ऑप्शन है गुर्दा, यकृत, हृदय, मस्तिष्क। यहाँ पर आपको दिमाग में आ रहा होगा कि त्वचा सबसे बड़ा मनुष्य शरीर का अंग होता है, लेकिन वो इसमें ऑप्शन में नहीं है। ऐसे त्वचा जो है वो बाहरी अंगों में सबसे बड़ा होता है। यदि आंतरिक अंगों की बात करें तो यकृत जो होता है वो सबसे बड़ा अंग माना जाता है। मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग यकृत यानी लीवर होता है। यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी होती है। लीवर का वजन लगभग डेढ़ के जी तक होता है, जबकि यह जो है पंद्रह से बाईस सेंटीमीटर लंबा हो सकता है। उनतीसवां प्रश्न है, 1.5 ओम के प्रतिरोध वाले परिपथ पर 150 वोल्ट लगाया जाता है तो प्रतिरोध द्वारा खर्च कुल शक्ति कितनी होगी? ऑप्शन है पचहत्तर सौ वाट, छः हज़ार वाट, दस हज़ार वाट, पंद्रह हज़ार वाट। इसका सही उत्तर है पंद्रह हज़ार वाट। यह एक मैथमेटिकल प्रश्न है, इसे आप निश्चित रूप से इस परिभाषा के थ्रू बना सकते हैं और इसका सही उत्तर होगा पंद्रह हज़ार वाट। आते हैं तीसरा प्रश्न, पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का क्या कारण होता है? तो जब किसी तेलीय पृष्ठ पर पानी की बूंदों को गिराया जाता है तो बूंद अपने आप में गोले आकार में रह जाते हैं और उस पृष्ठ पर नहीं चिपकते हैं, इसका क्या कारण होता है? ऑप्शन है पृष्ठ तनाव, ससंजक बल, आसंजक बल, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है आसंजक बल। क्यों है ये, आइए समझते हैं। जब तैलीय पृष्ठ पर कहीं पे किसी पानी की बूंद को गिराते हैं तो दोनों वस्तुओं के अपने जो बल होते हैं वो ज़्यादा हेवी होते हैं, जिसके कारण ये एक दूसरे को चिपकने से रोकते हैं। उस बल को हम लोग आसंजक बल कहते हैं। और जब आसानी से एक वस्तु दूसरे में सम्मिलित हो जाते हैं, वहाँ ससंजक बल अधिक प्रभावी होते हैं। आते हैं इकतीसवें प्रश्न की ओर, तुल्यकारी उपग्रह के परिक्रमा की अवधि कितनी होती है? तुल्यकारी उपग्रह यानी जो पृथ्वी से छोड़े गए जो उपग्रह होते हैं, जो तुल्यकारी उपग्रह के रूप में पृथ्वी के साथ साथ परिक्रमा करते हैं, उसकी अवधि क्या होती है? ऑप्शन 24 घंटा, 36 घंटा, 30 दिन, तीन सौ पैंसठ दिन। इसका सही उत्तर है 24 घंटा। अब आइए इसको समझते हैं आसानी से। तुल्यकारी उपग्रहों को लगभग पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी यानी छत्तीस हज़ार किलोमीटर के आसपास में छोड़ा जाता है। इतनी ऊंचाई पर पृथ्वी की जो परिक्रमण गति होती है उसके साथ आसानी से उपग्रहों को फिक्स किया जा सकता है और इनका परिक्रमण अवधि 24 घंटे का हो जाएगा। आइए इस फिगर के द्वारा इसे हम लोग समझते हैं। यह पृथ्वी है और यह उपग्रह जो है वो छत्तीस हज़ार किलोमीटर पर छोड़ा गया है, जो इसके साथ साथ घूर्णन कर रहा है। जैसे जैसे पृथ्वी घूमेगा वैसे वैसे ये घूर्णन करेगा। ऐसा क्यों किया जाता है, आइए इसको भी समझते हैं। जब यह उपग्रह भारत के सामने पृथ्वी पर छोड़ दिया जाता है ऊपर में, तो वह भारत के सामने ही 24 घंटे घूमता रहेगा, जिससे आसानी से वह भारत पर नज़र रख सकता है और सैटेलाइट चौबीसों घंटे भारत के साथ संपर्कित रहेगा। अन्यथा अगर इसकी घूर्णन और पृथ्वी की घूर्णन अलग-अलग होगी तो कोई भी सैटेलाइट परमानेंट जो है वो पृथ्वी के साथ संतुलन स्थापित यानी उस देश के साथ संतुलन स्थापित नहीं कर सकेगा।
आते हैं बत्तीसवें प्रश्न की ओर। पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसके आवर्त काल पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन है घटेगा, बढ़ेगा, शून्य, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप सबसे पहले ये समझिए कि जैसे ही पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाएंगे तो उसकी जो चलने की गति है, यानी यह जो गति होगी वो काफ़ी कम हो जाएगी। तो जब गति कम होगी तो यहाँ से यहाँ जाने में ज़्यादा समय लगेगा और फिर यहाँ से यहाँ जाने में अधिक समय लगेगा। तो दोनों के बीच का जो समय अवधि होता है वो आवर्त काल कहलाता है। तो अधिक समय लगने का मतलब हो गया कि ये जो टाइमिंग है वो क्या हो जाएगा, ये टाइमिंग बढ़ जाएगा, यानी आवर्त काल का जो समय है वो बढ़ जाएगा। ये मुख्य रूप से चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण का बल कम होने के कारण होता है। आते हैं तैंतीसवें प्रश्न की ओर। एक्स किरणें किस प्रकार की तरंग है? अनुप्रस्थ, अनुदैर्घ्य, विद्युत चुंबकीय, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो एक्स किरण जो है वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के अंतर्गत आते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंग उन्हें कहते हैं जिनको गमन करने के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, वो माध्यम या बिना माध्यम में भी गति कर सकती हैं। तो इस प्रकार से जो एक्स किरणें होती हैं वो मुख्य रूप से विद्युत चुंबकीय तरंगों के उदाहरण हैं। आते हैं चौंतीसवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन एक निष्क्रिय गैस का उदाहरण है? ऑप्शन है नाइट्रोजन, आर्गन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। तो इसका सही उत्तर जो है वो है आर्गन। और कौन-कौन से अक्रिय या निष्क्रिय गैस के अंतर्गत आते हैं? तो helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये जो है छह मुख्य रूप से अक्रिय गैसों के रूप में शामिल किए जाते हैं। क्या होते हैं ये जानते हैं। अक्रिय गैस वे गैस हैं जो समानता रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेते हैं, अर्थात ये अधिकांश तत्वों एवं पदार्थों से क्रिया नहीं करते हैं। वैसे तत्वों को ही हम लोग अक्रिय गैसों के रूप में शामिल करते हैं। आते हैं पैंतीसवें प्रश्न की ओर। आतिशबाजी में हरा रंग किसके कारण दिखाई पड़ता है? तो जब आतिशबाजी या पटाखे उड़ाए जाते हैं तो ग्रीन कलर की रोशनी किसके कारण दिखाई पड़ती है? स्ट्रांसियम, सोडियम, बोरियम, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है बेरियम। बेरियम के कारण ही मुख्य रूप से जो है पटाखों का कलर जो है वो रंगीन यानी ग्रीन कलर का हो जाता है। तो ग्रीन कलर के होने का मुख्य कारण जो है वो बेरियम है। इसके अलावा आपको याद रखना है कि लाल रंग होने का कारण स्ट्रांसियम, नीला रंग होने का कारण कॉपर और सिल्वर रंग का होने के कारण एल्युमिनियम होता है। तो ये आप चारों निश्चित रूप से याद रखेंगे। जब भी प्रश्न पूछा जाएगा तो पटाखों से संबंधित प्रश्नों में इन्हीं चार कलरों में से प्रश्न पूछा जाता है। छत्तीसवां प्रश्न है, तेरह दिसंबर 1946 को संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव के लिए उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो किन के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? ऑप्शन है doctor Rajendra Prasad, doctor B N Rao, doctor B R Ambedkar, Jawaharlal Nehru. इसका सही उत्तर है जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा का गठन जो है वो 9 दिसंबर को हुआ था और 9 दिसंबर के दो दिनों बाद 11 दिसंबर को जो है इसके अस्थायी अध्यक्ष चुन लिए गए थे और उसके बाद 13 दिसंबर 1946 को पहली बार जो है संविधान सभा कैसे काम करे इसके लिए एक उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत किया गया, जिस पर काफ़ी विचार विमर्श करने के बाद 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को इसे स्वीकृत भी कर लिया गया। बाद में चल कर के यही उद्देश्य प्रस्ताव भारतीय संविधान में प्रस्तावना के रूप में शामिल किया गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे निश्चित रूप से याद रखेंगे, ये आने वाले का एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। सैंतीसवां प्रश्न, भारतीय संविधान में राज्यसभा के सदस्यों की निर्वाचन प्रक्रिया किस देश के संविधान से ग्रहित की गई है? तो भारतीय संविधान में जो राज्यसभा सदस्यों के निर्वाचन की प्रक्रिया है वो दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। यहाँ पर आकर के हम लोग देख सकते हैं कि दक्षिण अफ्रीका से महत्वपूर्ण चीज़ों में राज्यसभा सदस्यों के निर्वाचन और संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है उसे शामिल किया गया है। जो साउथ अफ्रीका जो है ये अफ्रीका महादेश का एक प्रमुख देश है जहाँ के संविधान से ये लिया गया है। अड़तीसवां प्रश्न है, प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन है लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। तो प्रोटेम स्पीकर क्या होते हैं, सबसे पहले उसको समझ लेते हैं। तो प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति उस समय के लिए की जाती है जब लोकसभा का चुनाव होकर के आता है, तो एक सीमित समय के लिए जब मुख्य रूप से लोगों सदस्यों को शपथ दिलाना है या नए स्पीकर का चुनाव करना है, उस दौरान के लिए एक शॉर्ट टर्म के लिए प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और फिर जब ये प्रोटेम स्पीकर जब नए स्पीकर का चुनाव हो जाता है विधिवत रूप से तो उनको हटा दिया जाता है। ये प्रोटेम स्पीकर वो होते हैं जो मुख्य रूप से वरिष्ठ सदस्य होते हैं लोकसभा के, उन्हें ही चुना जाता है या प्रेसिडेंट के द्वारा चुना जाता है। आते हैं उनचालीसवें प्रश्न की ओर, निम्न में से कौन सा कोशिका अंग जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है? तारककाय, गोल्जीकाय, रसधानी, लाइसोसोम। तो आपको पता है कि ह्यूमन कोशिका और पादप कोशिका जो होते हैं, सॉरी, पादप कोशिका और जंतु कोशिका जो होते हैं उसमें काफ़ी डिफरेंस होता है। तो कौन सा जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है, यानी पादप कोशिका में होता है बट जंतु कोशिका में नहीं होता है, तो इसका सही उत्तर है रसधानी। रसधानी वास्तव में पादप कोशिकाओं में ही केवल पाया जाएगा। इसका कारण है कि इसमें जल, खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट आदि होते हैं जो कि पादप कोशिकाओं के लिए उपयुक्त होते हैं, ये जंतु कोशिकाओं में पाया नहीं जाता है। इसके अलावा आप पढ़े होंगे कि सेल मेम्ब्रेन और सेल वाल जो होते हैं वो भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस होते हैं। जंतु कोशिकाओं में सेल मेम्ब्रेन जबकि पादप कोशिकाओं में सेल वाल पाया जाता है।
चालीसवां प्रश्न है, कौन सा एंजाइम वसा को वसीय अम्ल को ग्लिसरॉल में परिवर्तित कर देता है? एमाइलेम, ट्रिप्सिन, पेप्सिन, लाइपेज। इसका सही उत्तर है लाइपेज। लाइपेज जो है वो वास्तव में एंजाइम वसा को वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में परिवर्तित कर देता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये फैट है जो दोनों के संयुक्त रूप से रहता है। जब ये लिप्सम का प्रयोग होता है, लाइपेज का प्रयोग होता है, तो लाइपेज जो है ये ग्लिसरॉल को अलग कर देता है और फैटी एसिड को अलग कर देता है, यानी वसीय अम्ल को ग्लिसरॉल से परिवर्तित करते हुए अलग कर देता है। ये किसके द्वारा किया जाता है? तो लाइपेज के माध्यम से होता है। इकतालीसवां प्रश्न है, कॉकरोच में हृदय प्रकोष्ठों की संख्या क्या होती है? तो मानव का जो हृदय प्रकोष्ठ होता है उसमें चार खंड होते हैं। अगर ये हृदय मान के चलें तो इसके चार खंड होते हैं, जबकि कॉकरोच में बात करें तो इसका सही उत्तर है तेरह प्रकोष्ठ होते हैं। ये फिगर जो है ये कॉकरोच के हार्ट चेम्बर्स का है। अगर काउंटिंग करेंगे तो वन से लेकर ये ये थर्टीन ग्रुप्स में बटे हुए हैं। इसके अलावा केचुओं में जो है वो आठ होते हैं। और ये फिगर अगर आप देखेंगे तो यहाँ octopus, bird, frog, zebra zebra fish और मैमल्स आदि के भी हृदय के प्रकोष्ठों को इसमें दिखाया गया है। आते हैं बयालीसवें प्रश्न की ओर। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित उपबंधों का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया है? ऑप्शन है भाग चार, भाग पाँच, भाग छः, भाग सात। इसका सही उत्तर है भाग पाँच। आपको पता होगा कि भाग पाँच जो है यह मुख्य रूप से संघ व्यवस्था को दर्शाता है और संघ व्यवस्था के अंतर्गत ही अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन तक के बीच में नियंत्रक महालेखा परीक्षक अर्थात कैग का वर्णन किया गया है। तो ये जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक हैं ये वास्तव में dedicated to truth in the public interest के रूप में जो है आ, काम करता है। तो यानी एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था है यह और इसका वर्णन भारतीय अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन में है। तैतालीसवां प्रश्न है, पंचायत चुनाव में निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई है? यानी यदि आप पंचायत चुनाव में शामिल होना चाहते हैं, खड़े होने चाहते हैं एक उम्मीदवार के तौर पे, तो आपकी आयु क्या होनी चाहिए? ऑप्शन है 18 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष। इसका सही उत्तर है 21 वर्ष। पंचायत चुनावों के लिए यह आयु काफ़ी कम रखी गई है क्योंकि इसमें युवा उम्मीदवार शामिल हो सके। हालाँकि यही जब विधानसभा के चुनाव होते हैं तो मिनिमम 25 वर्ष आयु की गई है। इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि पंचायत चुनावों का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्षों का होता है, जबकि वोटर्स वही होते हैं जो 18 वर्ष से अधिक के होते हैं। आते हैं चौवालीसवें प्रश्न की ओर। प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? ऑप्शन है उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ इकसठ। इसका सही उत्तर है 1955। यानी जो आ, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 के अंतर्गत राजभाषा का वर्णन किया गया है। उसमें राजभाषा के रूप में जो है हिंदी तथा लिपि के रूप में देवनागरी को शामिल किया गया है। इस क्रम में प्रथम राजभाषा आयोग जो है 1955 में गठित हुआ था, जिसके अध्यक्ष जो है वो बीजी खरे थे। यानी बीजी खरे की अध्यक्षता में ही प्रथम राजभाषा आयोग 1955 में चुना गया था। समाचार पत्र निम्नलिखित में से किस सूची के अंतर्गत आते हैं? ऑप्शन है संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको पता है कि भारतीय संविधान में तीन प्रकार की सूचियां बनाई गई है। तो समाचार पत्र जो है वो आते हैं समवर्ती सूची के अंतर्गत। आइए यहाँ देखते हैं, ये भारत के तीन सूचियों की लिस्ट दी गई है। ये यूनियन लिस्ट यानी संघ सूची, ये कंकरेंट लिस्ट यानी ये जो है मुख्य रूप से समवर्ती सूची, और ये स्टेट लिस्ट यानी राज्य सूची दी गई है। अब इसमें याद करेंगे तो यूनियन लिस्ट में जो है defence, banking, currency, foreign policy, communication यानी संचार आदि शामिल है। जबकि समवर्ती सूची में बात करें तो education, forest, trade, marriage, adaptation adoption एवं सक्सेशन जैसे मुद्दों को रखा गया है। स्टेट लिस्ट में बात करें तो पुलिस, ट्रेड, एग्रीकल्चर, इरिगेशन आदि प्रमुख विषयों को रखा गया है। तो यानी ये बांटा गया है, तो ये कई बार ये जो पॉइंट है ये महत्वपूर्ण है, इनसे जोड़ करके प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इसे जरूर याद रखेंगे, आने वाले एग्जाम में आपको काम आ सकता है। छियालीसवां प्रश्न है, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? कोलकाता, देहरादून, दिल्ली, भोपाल। तो इसका सही उत्तर है भोपाल। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान का मुख्यालय भोपाल में स्थित है, जबकि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है। तो कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, तो ये ध्यान रखेंगे कि वन अनुसंधान पूछा जा रहा है या प्रबंधन। प्रबंधन पूछा जाएगा तो भोपाल और अनुसंधान पूछा जाएगा तो देहरादून। सैंतालीसवां प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन इंटरपोल का गठन किया गया। ऑप्शन है 1923, 1946, 1948, 1966। इसका सही उत्तर है 1923। और ये किया गया था मुख्य रूप से अंतर्राष्ट्रीय पुलिसिंग के लिए, क्योंकि एक अपराधी एक देश से अपराध करके दूसरे देश में भाग जाते हैं। ऐसे में उसको पकड़ने के लिए विभिन्न देशों के पुलिस टीम को जोड़ने के लिए एक प्रकार की विशेष पुलिसिंग बनाई गई थी, जिसे इंटरपोल नाम दिया गया था। यह अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन है। इसका मुख्यालय लियोन्स फ्रांस में स्थित है। इसकी स्थापना 1923 ईस्वी में की गई थी। आते हैं अड़तालीसवें प्रश्न की, यदि किसी अर्थव्यवस्था में अच्छी और बुरी मुद्राएँ एक साथ प्रचलन में हो तो बुरी मुद्रा अच्छी मुद्रा को प्रचलन से बाहर कर देती है। यह कथन किससे संबंधित है? ऑप्शन है गोसेन का नियम, ग्रेशम का नियम, लॉरेंस का नियम, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये जो यदि किसी अर्थव्यवस्था में अच्छी और बुरी मुद्राएँ यानी ब्लैक मनी और व्हाइट मनी, यानी ब्लैक मनी यदि बहुत ज़्यादा मात्रा में आ जाए तो ये जो व्हाइट मनी है उसको ये प्रचलन से बाहर कर देगी। यह सिद्धांत जो है ये ग्रेशम का नियम से जुड़ा हुआ है और ये ग्रेशम के द्वारा दिया गया था। तो ये आप याद रखेंगे कि ग्रेशम लॉ का है ये bad money drive out good.
उनचालीसवां उनचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके कारण कांच का रंग लाल हो जाता है? ऑप्शन है मैग्नीज डाइऑक्साइड, कोबाल्ट डाइऑक्साइड और फेरस ऑक्साइड, कैडमियम सल्फेट। इसका सही उत्तर है मैग्नीज डाइऑक्साइड। आपको यहाँ पे एक फिगर दिखाई दे रहा है, इस फिगर के नीचे सभी के पॉइंट्स लिखे गए हैं, आसानी से आप इसे पढ़ सकते हैं। आइए इसको मैं पढ़ के बताता हूँ। जैसे ये आप देख रहे हैं ग्रीन कलर, तो ये आयरन के कारण जो है कांच में जब मिलाया जाता है तो ग्रीन हो जाता है। इसके अलावा ब्लू में मिलाया जाएगा कोबाल्ट, तो कोबाल्ट हो जाएगा। यहाँ पे कॉपर दिख रहा है। तो इस तरीके से अलग अलग कलर को जब मिलाया जाता है तो कांच के साथ, तो उसका कलर जो है वो चेंज हो जाता है। तो ये याद कर सकते हैं, इस फिगर को जूम आउट करके जो है आप इसे नोट कर लेंगे तो इससे पता चल जाएगा कि किसी के कलर होने के लिए, किस कलर के होने के लिए कौन सा चीज़ मिलाया जाता है। आते हैं अगला प्रश्न है पचासवां प्रश्न, आज का अंतिम प्रश्न। स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ छप्पन। इसका सही उत्तर है 1948। देश की आज़ादी के अगले वर्ष ही भारत में औद्योगिक विकास को ध्यान में रखते हुए औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी, जो कि 1948 में की गई थी। अब आइए एक और अपील, एक पेड़ एडुटेरिया के नाम जरूर लगाएं। इस मुहिम से आप भी जुड़े, अपने आसपास के क्षेत्र को हरा भरा बना के रखें। जब भी मौका मिले एक पौधा जरूर लगाएं, आसपास के क्षेत्र में हरियाली और खुशहाली बनाए रखें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।